हलो गाईज आप देख रहे हैं गॉसक टाउन और मैं हूँ आपके साथ कृतिका बिग बॉस सीजन 17 का दूसरा हफता चल रहा है लेकिन जो घर में लड़ाई जगड़े हैं वो बहुत जादा बढ़ गए है बीते दिनों अंकिता और खांजादी के बीच में जगड़ा हुआ था यहां तक की खांजादी ने अंकिता पर परसनल अटाक करते हुए उन्हें कहा था कि वो आक्टर होने का फाइदा उठाती हैं ऐसे में कई टीवी सालेज अंकिता के सपोर्ट में खड़े हो रहे थे वही लेकिन जो संदीब सिकन थे वो ना अंकिता को ही टारगेट करते नजर आ रहे थे और उन्होंने अंकिता का नाम तो नहीं लिया था लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा था कि कुछ टीवी आक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि अपने आक्टर होने का फाइदा उठाते हैं और अब उस पर हिना खान ने लंबा चोड़ा पोस्ट किया और उन्होंने भी संदीब का नाम नहीं लिया लेकिन उन्हें यूनों काफी खरी खोटी सुनाई है और अब इसके बाद जो संदीब सिकन है उन्होंने अपना रियाक्शन दिया है जी हां उन्होंने अब एक ऐसा कमेंट कर दिया है आप कहसकते हैं कि उन्होंने हीना खान को भी फिटिंग रिपलाई दिया है क्या कुछ कहा है संदीब ने यकीनन आप भी जानना चाहते हूंगे तो सबसे बहुत आपको बता देती हूं कि आखिरकास संदीब सिकन ने लिखा क्या है आप देख सकते हैं संदीब क ये इंस्टा स्टोरी पर जो पोस्ट है ये तेजी से सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है दरसल Sandeep Sikand लिखते हैं Thank you for extending my 2 minutes fame to 4 minute Much appreciated A lot of my friends and followers want me to respond But I really don't bark back at people who bark at me Just not my style As a viewer I will continue with my opinion And people with no job can find new jobs by responding to them As they say water of the duck baths and get a life इसका आपको you know Hindi में भी बता देती हूँ कि आखिरकार उन्होंने क्या कहा है दरसल हिना कान की जो पोस्ट थी वो तो वारल हुई ही थी और हिना कान की पोस्ट पर Sandeep का जो कमेंट सामने आया है वो काफी जादा हैरान कर देने वाला है उससे साफ है कि Sandeep ने हिना को मूत और जवाब दिया है Sandeep ने इंस्टा स्टोरी पर कमेंट करते हूँ लिखा शुक्रिया मेरी दो मिनट की फेम को चार मिनट में तबदील करने के लिए काफी सहरानिय कदम मेरे बहुत सारे सोचल मीडिया पर दोस्ट और फॉलोवर्स चाहते हैं कि मैं जवाब दू लेकिन मैं अक्सर उन लोगों पर नहीं भौकता जो मुझ पर भौकते हैं ये मेरा स्टाइल बिल्कुल नहीं है एक दर्शक के तौर पर मैं अपनी राय को देता रहूंगा और जिन लोगों के पास कोई काम नहीं है वो मेरी बातों पर रियाक्ट कर नया काम तलाश कर सकते हैं जैसा कि वो कहते हैं बतक की पीट पर पानी नहीं टिकता जी हाँ ये कहा है अब संदीब सिकंद ने हिना खान के रियाक्शन पर पहराल आपकी क्या राय है और ये बात तो साफ हो गई है कि अब जो ये लडाई है ये बहुत जादा बढ़ गई है आपका जो रियाक्शन है वो आप लोग मुझे कॉमेंट में बताइए और अगर चानल पर नए है तो गॉसप टाउन को सब्सक्राइब जरूर करें इस वीडियो में इतना ही